नमस्कार मित्रों आज के वेडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूँ साप जारने के मंत्र के बारे में अगर आप ये जानना चाहते हैं तो सबसे पहले इस वेडियो को आप लाइक कर दें इस वेडियो के नीचे जै महाकाल कमेंट कर दें साथ में चैनल को सबस्क्रेब कर दें और वेडियो को बड़े ही ध्यान से आप सुनने का पड़्यास करें मित्रों अगर आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टाग्राम का लिंक इस वेडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है तो आप लिंक पर क्लिक करें और इस्टाग्राम पे आप मुझे फोलो कर लें तो अब हम आगे बढ़ते हैं मित्रों सर्प जहरने का मंत्र है ओम नमो भग्वती वज्रमय हन्य हन्य ओम भक्ष भक्ष ओम खादे खादे ओम अरी रक्तन पिब कपालेन रक्ताची रक्त पटे भश्मादी भस्म लिपते सरीरे बज्रायुधे बज्र कराश्चिते पुरबा दिशंबंधे बंधे ओम दक्षिना दिशंबंधे बंधे ओम पश्चिमो दिशंबंधे बंधे ओम उत्तरा दिशंबंधे बंधे ओम नागान बंधे बंधस्या ओम नागपतनी बंधे बंधे ओम असुरान बंधे बंधे ओम यक्ष राक्षस पिसाचान बंधे बंधे ओम प्रेत भूत गंधर्ववाद्यों ये के चिदू पद्र वास्ते भयो रक्ष रक्ष ओम उद्ध्वं रक्ष रक्ष ओम अधो रक्ष रक्ष ओम छुडिके बंधे बंधे ओम ज्वल महाबले घट घट ओम मोदी मोदी सटावली बज्रादी बज्र प्रकारे हुंग फट हिरिंग हिरिंग श्रिंग फुंग फेह फह शर्ब ग्रहे भ्याह शर्ब व्याधी भ्याह शर्ब दुस्टो पद्र बेभ्यो हिरिंग आसे से भ्यो रक्ष रक्ष विसंग नासे अमू कस्यो शर्बांगिन रक्ष रक्ष हुंग फट स्वाह मित्रों इस मंत्र को आप कम से कम चार से पाँच बार सुनने का पडियास करें क्योंकि एक दो बार में यह मंत्र आपको समझ नहीं आने बाला है तो आप मंत्र को बार बार सुने ताकि यह मंत्र आपके समझ में आ सके मित्रों जब आप किसी का बिस उतारना चाहते हैं तो आपको करना किया है कि अपने हाथ में आपको जल का एक पात्र लेना है उस जल को आपको इस मंत्र से अभिमंत्रित करना है अभिमंत्रित करने के लिए आपको जल लेने के बाद कम से कम तीन बार इस मंत्र को पढ़ना है इस मंत्र को जब आप तीन बार पढ़ते हैं तो वह जल अभिमंत्रित हो जाएगा अभिमंत्रित करने के बाद जिस ब्यक्ती को सांप ने काटा है वह जल आपको उस ब्यक्ती को पिला देना है अगर आप ऐसा करते हैं तो सांप का बिस उतर जाएगा तो यही था वो मंत्र तो इस वीडियो को आप लाइक कर दे साथ में चैनल को सब्सक्रेब कर दे अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो पसंद आई हो तो इस वीडियो के नीचे नाइस वीडियो कमेंट कर दें इस वीडियो को आप हर जगह से यर कर दें धन्यवाद